नमस्कार दोस्तों, मैं वापस आपका स्वागत करता हूं MBBS Ke Kissey चैप्टर 2 में मेरे साथ, मेरे साथ यानी Dr. Vivek Jain PSM के साथ। दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपका तहे दिल से शुक्रिया करना चाहूँगा, धन्यवाद, thank you कि आपको पार्ट 1 इस सीरीज का चैप्टर 1 काफ़ी पसंद आया। इतने सारे कमेंट्स आए मेरे पास कि मैं आपको बता नहीं सकता। डॉक्टर शांतन तो हैदराबाद से उन्होंने मुझे लिखा, सर क्या PSM वाले भी लाइफ एंजॉय करते हैं? डॉक्टर शांतन आपको सच बात बताऊं, सिर्फ PSM वाले ही अपनी लाइफ को सही से एंजॉय करते हैं। मेरे सीनियर डॉक्टर दीपक मारवा सर का भी कमेंट आया, काफ़ी स्टूडेंट्स को सीरीज़ का पहला एपिसोड काफ़ी पसंद आया और उन्होंने लिखा कि हम बेसब्री से एपिसोड 2 चैप्टर 2 का वेट कर रहे हैं। और दोस्तों कमेंट ऑफ द एपिसोड था ये डॉक्टर रोशनी की तरफ से। Dear doctor Roshni, thank you so much, आप भी बहुत क्यूट हो, lots of love to all my followers. पर दोस्तों एक मज़ेदार बात रही, चैप्टर 1 में किसी को कुछ समझ आया हो या ना आया हो, पर सबका फोकस उन 3 लड़कियों पे ज़रूर गया। इनफैक्ट डॉक्टर ओमकार ने नागपुर से मुझसे पूछा, सर आपने उन 3 लड़कियों के साथ क्या किया, बस इतना बता दो, बाकी मुझे एपिसोड से कोई लेना देना नहीं है। तो भाई ओमकार एक बात बताओ, तीन तीन लड़कियों के साथ एक साथ क्या क्या कर लोगे? तो दोस्तों मेरी भी इन 3 लड़कियों के साथ दोस्ती हुई और इसमें जो बीच वाली पिंक वाली है ना, ये फाइनल ईयर तक काफ़ी अच्छी फ्रेंड रही मेरी। तो दोस्तों अब आते हैं MBBS Ke Kissey चैप्टर 2 पे, फर्स्ट प्रॉफ कहाँ फंस गया यार। तो सबसे पहले day 1 in the college, Maulana Azad medical college का मेरा पहला दिन। दोस्तों आप सबने कुछ कुछ होता जैसी मूवीज तो देखी होंगी, तो सबके दिमाग में होता है आप कॉलेज जाओगे तो बिल्कुल एक कलरफुल एटमॉस्फेयर मिलेगा, लड़के होंगे, लड़कियां होंगी, हॉट चिक्स होंगी, रंग बिरंगे कपड़ों में घूम रहे होंगे। और तो और कई स्टूडेंट्स की एक्सपेक्टेशन थी कि वहाँ पे आपको बीच वॉलीबॉल भी मिलेगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। जब आप फर्स्ट ईयर में एंटर करते हो ना, तो वहाँ पे आपको Medical कॉलेज में सिर्फ ऐसी लड़कियाँ मिलती हैं जिनकी लाइफ का सिर्फ एक ही लक्ष्य होता है, पढ़ाई, पढ़ाई और पढ़ाई। उनको लाइफ में पढ़ाई के अलावा कोई और चीज़ समझ में ही नहीं आती। तो दोस्तों यूसीएमएस की तरह मैमसी में भी मुझे बख्शा नहीं गया, यहाँ पे भी मेरी फुल ऑन रैगिंग हुई और यहाँ तक कि लड़कियों को भी प्रपोज कराया गया। सुनने में तो बड़ा अच्छा लगता है, लेकिन ऐसा नहीं है, काफ़ी रिस्पॉन्स तो मुझे राखी सावंत जैसा भी मिला। बिल्कुल 3 इडियट्स मूवी की तरह कपड़े भी उतारे गए हॉस्टल में, इज्जत को भी ज़मीन पर बिखेरा गया। यदि एक वर्ड में बोलूं तो उस टाइम के मेरे सीनियर। दोस्तों यहाँ पे आपके साथ एक बड़ा मज़ेदार किस्सा शेयर करना चाहूँगा।
आज के एक फेमस कोचिंग इंस्टीट्यूट के डायरेक्टर उस टाइम पे मौलाना आज़ाद Medical कॉलेज में मेरे सीनियर हुआ करते थे। तो जब भी वो मेरे को मिलते, बाई चांस कुछ ऐसा होता कि मेरे साथ काफ़ी सारे दोस्त होते और उसमें हमेशा ज़्यादातर लड़कियां होती और वो सीनियर था फर्स्ट टू, तो देखते ही फूक जाता था, भाई तेरे पास इतनी लड़कियां कैसे आती हैं, मेरे पास तो आती नहीं। एक बार मेरे मुंह से निकल गया, सर अपनी अपनी किस्मत होती है। बाय गॉड, जो रैगिंग की ना मेरी उसके बाद मैं बता नहीं सकता। लेकिन अच्छी बात ये रही, उसके बाद वो मेरा दोस्त बन गया और ये हमारी दोस्ती पूरी पीजी शिप तक जारी रही। दोस्तों फर्स्ट प्रॉफ में जब पहली बार एक ऑडिटोरियम में घुसा तो पता चला कि अच्छा इतनी बड़ी क्लास भी हो सकती है। स्कूल में तो वही 30-35 बच्चों वाली क्लास देखी थी, पर यहाँ पे मैमसी के बैच में उस वक्त 180 से ज़्यादा स्टूडेंट थे जो एक साथ बैठते थे। और दोस्तों इस एनाटमी के लेक्चर हॉल में मैं बैठता था यहाँ। इससे मुझे एक बैक बेंचर का टैग भी मिला जिसे मैं आज भी बहुत प्राउडली कैरी करता हूँ। बैक बेंचर होने के क्या फायदे हैं? यदि आप पीछे की तरफ बैठे हैं तो आप देखोगे कि पूरे 5 साल मैं और मेरे दोस्त सिर्फ एक दूसरे से बात ही करते रहे, शायद ही हमने कभी लेक्चर को सुना या लिखा। हालांकि आपको ये नहीं करना चाहिए। इस दौरान हमें सोने का भी मौका मिलता था और रात को जो हम टाइम वेस्ट करते थे उसको हम लेक्चर थिएटर में सोकर अपना पूरी नींद पूरी किया करते थे। प्रॉक्सी लगाने का भी अपना ही मज़ा था, एक दो बार पकड़े भी गए, बट फिर भी एक बहुत बढ़िया लर्निंग एक्सपीरियंस रहा Medical कॉलेज के अंदर। दोस्तों यदि मैं एनाटमी सब्जेक्ट को देखूं तो एनाटमी सब्जेक्ट से जो मेरी मेन यादें हैं वो है डीएच से रिलेटेड। डीएच माने डिसेक्शन हॉल से रिलेटेड, जहां पे 180 बच्चों को 6 ग्रुप्स में डिवाइड कर दिया, 30-30 बच्चे एक एक टेबल पे एक एक डेड बॉडी या कैडेवर के साथ। पता नहीं यार सबको मजा क्या आता था डिसेक्शन में, लेयर बाय लेयर डिसेक्शन करने में लगे रहते थे। और लड़कियां तो बिल्कुल ऐसे घुसकर डिसेक्शन करती थी कि अगर उन्हें मौका मिले ना तो वो इस कैडेवर को उठा के अपने घर ले जाएं। दोस्तों मेडिकल स्टूडेंट ना थोड़े पागल होते हैं। एक बार तो मेरे बैच की दो लड़कियां हाथ में स्कल और बोन लेके बस में पढ़ती हुई और एक दूसरे को पढ़ाती हुई आ रही थी। आप इमेजिन कर सकते हो एक रूटीन बस में एक नॉर्मल इंसान के पास आप हड्डी और कंकाल का सिर लेके बैठे हो, तो उस खोपड़ी और सिर को देख के सब साइक हो गए और कंडक्टर ने उन्हें बीच रास्ते में दोनों को बस से उतार दिया। बहुत अच्छा किया। अब दोस्तों बिल्कुल वैसा ही होता था जैसे मुन्ना भाई एमबीबीएस मूवी में हुआ, एक एक डिसेक्शन टेबल पे 30-30 लोग, तो दिखना क्या था, दिखता तो कुछ था नहीं। और वैसे भी मुझे डिसेक्शन में कोई भी इंटरेस्ट नहीं था, तो मैंने भी ये पूरा टाइम यूज़ किया अपने दोस्तों के साथ बात करने में, टाइम वेस्ट करने में और दुनिया भर की गॉसिप करने में। इससे ये फ़ायदा हुआ कि हमारी दोस्ती बहुत गहरी होती चली गई। तो जो लेक्चर थिएटर से शुरुआत हुई थी बकवास करने की, वो डिसेक्शन हॉल में भी जारी रही और वही बैक बेंचर एक डिसेक्शन टेबल पे भी हमेशा बैक बेंचर ही रहे। और दोस्तों डिसेक्शन हॉल का एक मज़ेदार किस्सा सुनाता हूँ, I am sure आपके बैच में भी हुआ होगा और माफ़ करना अगर आपके साथ हुआ हो, कि पहले दिन डिसेक्शन होते ही 4 लोग गिर पड़े और बेहोश हो गए, झेल ना पाए वो डेड बॉडी को। फिर दूसरे दिन उसमें से दोबारा एक स्टूडेंट बेहोश हो गया, आर्या। तीसरे दिन दोबारा आर्या बेहोश हुआ, चौथे दिन फिर से आर्या बेहोश हो गया। तो दोस्तों रोज रोज आर्या भाई का बिहेवियर देखकर हमें एक चीज समझ में आ गई, डिसेक्शन होते ही ध्यान रखना है, आर्या अब गिरा, आर्या तब गिरा। दोस्तों उस वक्त हमने इस आपदा को अवसर में बदला। हम लोगों में टॉस होने लगा। हमें पता था आर्या तो जरूर गिरेगा, तो टॉस के बेसिस पे हम डिसाइड करते थे कि कौन आर्या को लेके Medical रूम तक जाएगा और उसके बाद बचे हुए टाइम में आराम से जाके हॉस्टल में अपनी नींद पूरी करेगा। थैंक यू आर्या भाई फॉर दोज लवली मेमोरीज। दोस्तों एनाटमी के बाद चलते हैं फिजियोलॉजी की तरफ। फिजियोलॉजी से जो मेरी एक याद है वो है इसकी, क्या है ये? फ्रॉग। तो उस टाइम पे हमारे फ्रॉग पिथिंग के एक्सपेरिमेंट होते थे, आजकल तो होते नहीं है, आजकल तो एनिमल के भी राइट्स होते हैं। तो दोस्तों हमारे टाइम में ना एनिमल्स के कोई राइट्स नहीं होते थे। हम क्या करते थे, फ्रॉग लेना होता था और नीडल से उसके स्पाइनल कॉर्ड को पिथ करना होता था। उसके बाद उसकी पैर की एक मसल निकालते थे और उससे हम मसल की सारी प्रॉपर्टीज जैसे मसल टेंशन, एक्शन पोटेंशियल को स्टडी करते थे। बिल्कुल बकवास एक्सरसाइज थी जिसकी बिल्कुल भी जरूरत नहीं थी। दोस्तों मैं ये भी नहीं कर पाया, मुझे इसमें करने में भी कोई इंटरेस्ट नहीं था। ये भी मैं अपने दोस्त वर्मा जी से करवाता था। तो दोस्तों इससे रिलेटेड भी एक मज़ेदार किस्सा मुझे याद है। एक दिन वर्मा जी ने फिजियोलॉजी लैब में मेरे बिहाफ पे फ्रॉक को पिथ किया और नीडल उसके हेड में लगा के आराम से वॉशरूम चले गए। पीछे से ना जाने वो फ्रॉक कैसे जीवित हो गया और नीडल लगे लगे उसने पूरे लैब के अंदर कूद कूद कर कोहराम मचा दिया। जस्ट इमेजिन, उसके सिर में नीडल लगी हुई है और वो एक टेबल से दूसरी टेबल पे आराम से जंप कर रहा था। तो जब तक वर्मा जी खुद को रिलीव करके वापस आए तब तक एक लड़की और दो लड़के ऑलरेडी बेहोश हो चुके थे। तो ये भी एक बड़ा ही मज़ेदार यादगार किस्सा रहा फिजियोलॉजी का। दोस्तों नो डिसरिस्पेक्ट एट ऑल, पर जो हमारा बीसी यानी बायोकेमिस्ट्री सब्जेक्ट था वो मेरे लिए बिल्कुल ही बोरिंग रहा। पूरे बायोकेमिस्ट्री में जो मेरी सिर्फ यादें हैं वो प्रैक्टिकल लैब में बैठ के एक रिएजेंट को दूसरे रिएजेंट से मिक्स करने की हैं। दोस्तों पूरे फर्स्ट प्रोफेशनल कोर्स की जो हमारी हाईलाइट थी वो थी हमारी वीकली मूवीज, जो कि हर सैटरडे को क्लास खत्म होने के बाद आफ्टरनून में एनाटमी के लेक्चर हॉल में लगाई जाती थी। बिल्कुल लेटेस्ट मूवी। दोस्तों मैं बता नहीं सकता आपको ये कितनी मज़ेदार चीज़ थी। 180 बच्चों से खचाखच भरा ऑडिटोरियम, सबके अपने कमेंट्स, लाइट्स एकदम से डिम हो जाती और उसके बाद मूवी चलती। तो चाहे वो मूवी फनी हो या ना हो, उसमें हम खूब एंजॉय करते थे। और ये एक ऐसी चीज़ थी जिसमें पूरी 180 की 100% अटेंडेंस होती थी और यहाँ पे किसी को प्रॉक्सी की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। और दोस्तों फिर हुआ फर्स्ट प्रॉफ का सबसे यादगार ना भूलने वाला इंसिडेंट, जो कि था टाइटैनिक डिजास्टर। दोस्तों उसी वक्त टाइटैनिक मूवी रिलीज हुई थी और ऑफ कोर्स हम सारे स्टूडेंट्स ने ऑलरेडी उसे थिएटर पे जाके देख रखा था।
लेकिन वहां पर जिस दिन टाइटैनिक मूवी का अनाउंसमेंट हुआ तो फिर अपने दोस्तों के साथ मजे करने थे, तो सारे के सारे 180 बच्चे उसी ऑडिटोरियम में इकट्ठा हो गए और टाइटैनिक मूवी का आनंद लेने लगे। दोस्तों पूरे साढ़े तीन घंटे की मूवी मज़ेदार चल रही थी। पूरा लेक्चर थिएटर 180 बच्चों से खचाखच भरा हुआ था। और फिर सडनली आया केट विंसलेट का वो पेंटिंग वाला सीन। दोस्तों हॉल में तो हमने ये मूवी देखी थी, लेकिन जब यहाँ पे देखा तो यहाँ पे था ये पूरा तीन मिनट का सीन अनएडिटेड फुल वर्जन। दोस्तों आप मानोगे नहीं, तीन मिनट के लिए पूरे ऑडिटोरियम में पिन ड्रॉप साइलेंस हो गया था। और दोस्तों जब वो तीन मिनट बाद सीन खत्म हुआ तब सबको रियलाइज हुआ कि एकदम से क्या हुआ। उसके बाद तो जो हल्ला हुआ, जो कमेंट्स आए अंधेरे के अंदर, कोई किसी लड़के की तरफ डायरेक्टेड, कोई किसी लड़की की तरफ directed, it was really amazing fun time. ये इंसिडेंट भुला ही नहीं भूलता। वैसे दोस्तों आप लोगों में से जिसको भी केट विंसलेट वाला ये सीन के बारे में कुछ भी नहीं पता, आप वापस जाओ और अपनी पढ़ाई स्टार्ट करो। बाकी के जो लोग हैं अपनी ई ड्राइव खोलो, जिसमें आपने एकेडमिक्स फोल्डर के अंदर मेडिसिन का फोल्डर बनाया, उसके अंदर सब फोल्डर इंपॉर्टेंट, सब सब फोल्डर सुपर इंपॉर्टेंट स्टफ, उसके अंदर फोल्डर एग्जाम मटेरियल, और उसके अंदर जो आपके 46 जीबी के सनी लियोनी के वीडियोस हैं उनको खोलो और वहां पे इसको देखो। दोस्तों MAMC is an amazing college. यहाँ पर एक बहुत ज़बरदस्त कॉलेज लाइब्रेरी भी है जहाँ पे स्टूडेंट्स हमेशा पढ़ने जाते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे भी पढ़ नहीं पाया, बहुत ही कम मैंने पढ़ाई की। मेरा ज़्यादातर टाइम बाहर उस लाइब्रेरी की स्टेप्स पे निकलता था दोस्तों के साथ, वही मस्ती, वही मजाक, वही पढ़ाई भी करते थे। तो मेरी कॉलेज लाइब्रेरी की यादें तो या तो उन लाइब्रेरी स्टेप्स की है और या फिर लॉन्स की, जहां पर बैठकर दोस्तों के साथ खूब मस्त टाइम गुजारा। दोस्तों आपकी under graduate MBBS life complete नहीं होती यदि आप कभी भी हॉस्टल में ना रहे हो। तो हॉस्टल में भी लाइफ का अपना ही मज़ा था। बास्केटबॉल में हम क्रिकेट खेलते थे और वहीं कॉलेज में ही मैंने पहली बार टीटी खेलना सीखा और आज मैं काफ़ी अच्छा टीटी खेल भी लेता हूँ। इसके अलावा मैमसी में ही मैंने स्विमिंग करना भी सीखा। लेकिन दोस्तों हॉस्टल में दोस्त होते हैं, मेस होती है, मेस का खाना होता है, लेकिन इन सब चीज़ों के अलावा जो एक चीज़ और मुझे मौलाना आज़ाद Medical कॉलेज के ओल्ड बॉयज़ हॉस्टल ने सिखाई वो थी गैंग्स ऑफ वासेपुर देखी है, उसमें सरदार खान का किरदार देखा है, उस सरदार खान की लैंग्वेज। दोस्तों इस लैंग्वेज को ऐसा उन्होंने सिखाया कि आजकल भी ना चाहते हुए कभी-कभी वो लैंग्वेज जुबान पर आ ही जाती है। दोस्तों आजकल तो आप स्टूडेंट्स काफ़ी लकी हो, सब कुछ आपको आपकी फैमिली पहले दे देती है, लेकिन मैं तो सदा से ही एक मिडिल क्लास एवरेज फैमिली से बिलोंग करता हूँ। तो मैंने तो पूरे पाँच साल घर से कॉलेज का सफ़र लोकल डीटीसी बस में ही ट्रेवल करके किया है। तो या तो वो टिकट के सहारे होता था या मंथली पास बना लेते थे, और नहीं होता तो तनु वेड्स मनु रिटर्न्स देखिए, बिल्कुल वैसे ही हम भी बस में स्टाफ चलाते थे। जस्ट इमेजिन, Medical कॉलेज के स्टूडेंट्स का स्टाफ भी चलाया है हमने। दोस्तों इन सब मस्ती के बीच सडनली एकदम से भूचाल आया और आ गया मेरा फर्स्ट प्रॉफ का सेंटअप, जिसमें मैं बुरी तरह लुढ़का तीनों सब्जेक्ट्स में, एनाटमी में भी, फिजियोलॉजी में भी, बायोकेमिस्ट्री में, क्योंकि पूरे साल पढ़ाई तो की नहीं थी, सिर्फ एक यूफोरिया लेके जी रहे थे। तो उस वक्त समझ में आया कि पढ़ाई बहुत ज़रूरी है। तो जिन सीनियर्स ने रैगिंग की थी उन्हीं सीनियर्स ने सबसे ज़्यादा हेल्प की। उन्होंने बताया कि बेटा पढ़ना तो पड़ेगा, तू बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ना चाहता तो मिनिमम पढ़ ले, लेकिन मिनिमम तो तुझे पढ़ना ही पड़ेगा। अब वो मिनिमम मेरे जैसे के लिए एक मैक्सिमम चीज़ ही थी। तो दोस्तों उसके बाद सच में मैंने लग के पढ़ाई की और दो महीने की पढ़ाई में बड़े आराम से फर्स्ट प्रॉफ पास हो गया। तो दोस्तों इन सब मस्ती, मौज, घूमना फिरना, मूवीज़, पढ़ाई, इन सब के बीच में जो एक चीज़ कंटिन्यूसली मुझे आगे ले जाती थी वो थी दोस्ती। सिर्फ एक सेविंग ग्रेस था जो पूरे Medical कॉलेज की पढ़ाई में मुझे आगे तक ले जाता गया, वो थे अपने दोस्त और उनके साथ दोस्ती। फिर दोस्तों फर्स्ट प्रोफेशनल MBBS का एंड होते होते हमारे बैच में क्यूपिड आया और हमारे बैच में भी कपल्स बनने लगे और धीरे धीरे पूरा कैंपस पिंक और रेड होने लगा। सीनियर्स पूछते, यार तेरा नंबर कब आएगा? सोचो वो सीनियर पूछ रहे जिन्होंने आज तक किसी लड़की से बात नहीं की थी। तो मैं बोला, सर मेरा तो यहाँ पे कुछ नहीं बनेगा, मुझे जो लड़की चाहिए वो मिलती नहीं और यहाँ पे ज़्यादातर लड़कियाँ ऐसी हैं। तो तब मेरे सीनियर ने बोले वो गोल्डन वर्ड्स, बेटा चिंता मत कर, जब इन लड़कियों के साथ दिन रात रहेगा ना तो यही राखी सावंत जैसी दिखने वाली लड़कियां धीरे धीरे तुझे माधुरी और करिश्मा जैसी लगने लग जाएंगी। और एक सीनियर ने तो यहाँ तक बोल दिया, बेटा बोल तो तू कुछ भी ले, शादी तेरी अल्टीमेटली डॉक्टर से ही होगी एंड मार्क माय वर्ड्स, तेरी तो पक्का लव मैरिज होगी। तो दोस्तों ये हुआ या नहीं ये तो पता चलेगा आने वाले चैप्टर्स में MBBS के किस्सों में। तो दोस्तों अभी के लिए आपसे अलविदा कहूँगा। दोस्तों अपने कमेंट्स ज़रूर लिखें नीचे कमेंट बॉक्स में और अपने MBBS के इंटरेस्टिंग kissey भी शेयर करें। कोई ऐसा किस्सा जो आप पूरी Medical स्टूडेंट फ्रेटर्निटी के साथ शेयर करना चाहते हैं, मैं आपके नाम और कॉलेज के साथ या बिना नाम और कॉलेज के साथ जैसा आप चाहें उनके साथ शेयर करूंगा। तो दोस्तों अभी के लिए अलविदा, मिलेंगे अगली बार दोबारा MBBS Ke Kissey के साथ। बाय बाय, टेक केयर, नमस्ते।